नमस्कार, आप देख रहे हैं The National TV. मैं हूं आपके साथ वंशिका चौहान। Nandish Sandhu का नाम सुनते ही कांपी Rashami Desai की रूह, रोते हुए सुनाई दर्द भरी कहानी। Bigg Boss 15 के घर में Rashmi Desai लगातार सुर्खियां बटोर रही हैं। कभी Bigg Boss 15 में Rashmi Desai गुस्सा करती नजर आती हैं, तो कभी उनकी लव स्टोरी लोगों का ध्यान अपनी तरफ खींच देती है। Bigg Boss 15 के घर में लगातार Rashami Desai का नाम उमर रियाज के साथ जोड़ा जा रहा है। इसी बीच Rashami Desai ने अपने एक्स पति Nandish Sandhu और अपने तलाक को लेकर चौंकाने वाला खुलासा कर दिया है। फैंस की तरह ही राखी सावंत भी ये बातें जानना चाहती थी कि Rashami Desai का तलाक आखिर हुआ कैसे। ऐसे में राखी सावंत ने Rashami Desai से इस बारे में कुछ सवाल पूछ लिए। Bigg Boss 15 के बीते एपिसोड में राखी सावंत Rashami Desai से उनके तलाक के बारे में बात करती दिखी। पहले तो Rashami Desai ने इस बारे में बात करने से इनकार कर दिया। Rashami Desai ने कहा कि मेरा बयान किसी की जिंदगी तबाह कर सकता है। हालांकि कुछ समय बाद Rashami Desai ने इस बारे में खुलकर बात की। Rashami Desai ने कहा, मेरे बोलने से किसी को बुरा लगता होगा तो ये काम मैं नहीं कर सकती। राखी सावंत ने पूछा कि क्या वाकई में उसका बुरा होगा। राखी सावंत की बातें सुनकर Rashami Desai ने रोना शुरू कर दिया। Rashami Desai को रोता देख उमर रियाज उनको चुप करवाने आ गए। उमर रियाज ने Rashami Desai से रोने की वजह पूछी। Rashami Desai ने बताया कि Nandish Sandhu का जिक्र होने की वजह से मुझे रोना आया है। राखी सावंत मुझसे शादी और तलाक के बारे में बात कर रही थी। वो ऐसी चीज है जिसके बारे में बात करके मुझे दर्द होता है। मैं खुद को संभाल नहीं पाती हूँ जब वो आता है। मैं उसे भूल गई थी। उसे याद करके अब मुझे डर लग रहा है। मुझे उस आदमी से डर लगता है, पता नहीं क्यों। हम आशा करते हैं कि हमारी आज की रिपोर्ट आपको पसंद आई होगी। ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल The National TV को। धन्यवाद।